हेलो बेबीज़, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब इस इमोजी की तरह खुश होंगे, राइट? तो चलिए पढ़ना सीखते हैं alphabet letters, साथ ही में हम सीखेंगे लिखना। तो चलो आप ध्यान रखना, ठीक है ना, मैं कैसे पढ़ा रही हूँ आपको, ठीक है? अगर ठीक है तो लाइक कर दीजिए। ओके, तो देखो पहले हमें ए बनाना, क्या बनाना है? ए फॉर एप्पल। तो कैसे बनता है? पहले इस तरह से लाइन कर दो, फिर इस तरह से लाइन कर दो, फिर इन दोनों के बीच में इस तरह से लाइन कर दो, ठीक है? समझ में आ रहा है ना आपको? ए फॉर एप्पल, इसे क्या बोलते हैं? ए फॉर एप्पल। अब हम बनाते हैं बी फॉर बॉय। तो चलिए बी फॉर बॉय बनाना सीखते हैं। बी ऐसे वन लाइन, फिर इसे छोटा सा यूँ राउंड, फिर छोटा सा एक और राउंड, ठीक है ना? बी फॉर बॉय। कैसे वापस बना के देखते हैं। देखो पहले वन लाइन बनानी है, ठीक है? वन लाइन का दो राउंड बनाने हैं वन लाइन पर। पहला एक पहला राउंड हाफ में, फिर दूसरा राउंड फुल में। बी फॉर बॉय। अब हम सी फॉर कैट बनाना सीखते हैं। सिंपल है, यूँ सिंपल हाफ राउंड, ठीक है ना? जैसे हम ये पूरा जीरो बनाते हैं ना, तो जीरो नहीं, बस आधा जीरो, बस। समझ में आ रहा है ना आपको? डी फॉर डॉगी, वन लाइन, फिर यूं। यस, आया समझ में? जैसे बी फॉर बॉय तो हाफ राउंड यहाँ, हाफ राउंड यहाँ, यहाँ ऐसे होता है ना, तो डी फॉर डॉग सिर्फ ऐसे होता है, ऐसे और ऐसे, डी फॉर डॉग, ठीक है। अब हम सीखते हैं ई फॉर एलिफेंट। तो पहले वन लाइन, फिर वन यहाँ पे, फिर वन यहाँ पे और फिर वन यहाँ पे, यानी टोटल कितनी फोर लाइंस होती है में। One two three four, one two three four. कैसे देखो, वन टू थ्री फोर, आया समझ में? अब हम बनाते हैं F for fish, F for fish. E में जैसे देखो, ई में one two three four lines थी, तो एफ में कितनी लाइंस होगी? ओनली थ्री। देखो वन टू थ्री, ये हो गया F for fish, F for fish. वापस से बना के देखते हैं। वन लाइन, फिर टू, फिर थ्री, एफ फॉर फिश।
अब हम बनाना सीखते हैं जी फॉर गन। आप इसे अच्छी तरह से देखना, ठीक है ना? जैसा मैं बना रही हूँ वैसा वैसा आप भी ट्राई करना। देखो सी जैसा आधा राउंड कर लिया, जैसा सी बनाया था, ठीक है, सी बन गया। अब इसे ऊपर, फिर ऐसे, फिर ऐसे। बहुत अच्छा है ना, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। वापस देखते हैं, देखो यूँ सी बना दिया, फिर इसे सी बना के ना, फिर इसे ऊपर लेके जाना है, फिर ऐसे और फिर ऐसे, ठीक है। आया नहीं समझ में? वापस समझाते हैं। यूँ सी बना के फिर ऐसे ऊपर लेके जाना है, फिर ऐसे, फिर ऐसे। आया समझ में? अब तो आ ही गया होगा, इंटेलिजेंट हो ना। जी फॉर गन ऐसे, ठीक है। अब हम एच फॉर हैंड, तो वन टू और थ्री। आया समझ में? वापस समझाते हैं। देखो एच फॉर हैंड कैसे वन लाइन लगानी है, फिर इसके सामने ऐसी, इसके जैसी जैसी वन लाइन, फिर बीच में इन दोनों को जोड़ देना है। एच, एच फॉर हैंड। अब हम बनाते हैं I for ice cream. Yummy. One line, फिर ऊपर वन लाइन, फिर नीचे one line. It's so simple. Yes, ये तो याद रह ही जाएगा, आइसक्रीम है ना। वापस देखते हैं आई फॉर आइसक्रीम। आई लिखना आ गया ना अब आपको, वापस से लिख के दिखाएं। पहले वन लाइन, फिर इसके ऊपर और नीचे इस तरह से, ठीक है। अब देखो जे फॉर जग कैसे लिखते हैं। जे फॉर जग लिख के दिखाते हैं आपको स्टेप्स में, ठीक है ना। स्टेप वाइज समझा रहे हैं ना हम आपको। पहले यूं लाइन बना देनी है, फिर यूं सीधी, ठीक है। सीधी बनाने के बाद आपको कर देना इसको थोड़ा सा टेढ़ा। आया समझ में? वापस समझाते हैं। यूं लाइन, फिर यूं नीचे जाते जाते फिर इसको यूं ऊपर उठा लेना है। बहुत सिंपल है। जे फॉर जग। अब देखो, अब हम बनाते हैं के फॉर काइट। तो वो कैसे होती है? पहले हम लगाएंगे वन लाइन, फिर हम लगाएंगे दूसरी लाइन, फिर तीसरी। के फॉर काइट। ये कैसे बनाया जाता है, चलो इसके बारे में बताते हैं, ठीक है। स्टेप्स में पहले वन लाइन ऐसे खींचनी है, फिर इसके सेंटर से देखो, सेंटर दिख रहा है ना आपको, जहाँ मैंने अभी टच किया, सेंटर से आपको उठाते हुए यहाँ लेके जाना है, यहाँ, फिर इसको इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में यहाँ, ठीक है ना। वापस देखते हैं, के फॉर काइट, ऐसे लाइन कर दी, फिर इसको ऐसे, फिर इसको नीचे। आया समझ में?
आ गया होगा ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ओके। के फॉर काइट। अब हम बनाना सीखते हैं जे एल फॉर लॉयन। वो कैसे होता है देखो, ये तो सबसे सिंपल है, पहले लाइन फिर यूं, सिंपल है ना। जितना लॉयन खतरनाक है उतना उसकी स्पेलिंग सिंपल है, है ना। ये देखो ऐसे फिर ऐसे, वेरी गुड, सीख गए। वापस दिखाते हैं ऐसे फिर ऐसे, वापस दिखाएं फिर ऐसे ऐसे, समझ आ गया। अब सीखते हैं M for monkey, M for monkey. कैसे तो आप लोग मंकी तो नहीं हो, है ना। जो बच्चा ज़्यादा शरारत करता है उसे मंकी बोलते हैं। अच्छे बच्चे आप तो पढ़ रहे हो, है ना, तो आप लोग तो मंकी हो नहीं। ज़्यादा शरारत करते हैं ना बच्चे, वो मंकी होते हैं। तो एम फॉर मंकी, देखो पहले ऐसे लाइन, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। वापस सिखाते हैं आपको। पहले वन, ठीक है, वन लाइन, फिर टू थ्री फोर। ऐसे समझ में देखो यूँ लाइन खींचनी है, फिर इसे नीचे लेके जाना है, फिर वापस इसे ऊपर, फिर वापस इसे नीचे। M for monkey, M for monkey. अब हम सीखेंगे एन फॉर नेस्ट। वो कैसे होता है, यूँ ऊपर फिर नीचे फिर फिर ऊपर, बस इसे छोड़ देना है। देखिए ऊपर नीचे ऊपर, वापस देखते हैं ऊपर नीचे ऊपर। यस, सीख गए। वापस देखते हैं N for nest, N for nest, N for nest, N for nest. आ गया समझ में। अब हम सीखते हैं ओ फॉर ऑरेंज। जीरो बना दो बस, सिंपल। ओ फॉर ऑरेंज क्या है, जीरो बना दो, जीरो बना दो बस, सिंपल। ओ फॉर ऑरेंज बहुत सिंपल है ना। O for orange, O for orange बन गया ना ऑरेंज। ओ फॉर ऑरेंज। अब हम बनाते हैं P for peacock, P for peacock, P for peacock. देखो जैसे हमने बी बनाया था ना, बी भूल गए, ऐसा ये वाला है ना, ये वाला। तो क्या करना है इसमें हमें, देखो पहले यूं लाइन, पहले बी, देखो बी बनाया था ना आपने ऐसा है ना, तो इसमें क्या करना है ऐसा, फिर सिर्फ ऐसा, ठीक है ना। बी को नीचे वाला राउंड काट देना है, ये वाला राउंड नहीं बनाना है, बस इसे मिटा दो, बस ये रह गया है ना।
वापस समझाते हैं आपको। जैसे कि आपने बी बनाना यूँ सीखा था, है ना? ये बी बनाना सीखा था ना? तो अब इसमें से क्या चीज़ काटनी है? ये वाली। बस बन गया ना बी। कितना अच्छा बना है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है? तो चलिए वापस से हम पी बनाना सीखते हैं। आ, ये देखो ऐसे लाइन, फिर ऐसे पी फॉर पिकॉक। अब हम देखते हैं क्यू फॉर क्वीन। ओ से ऑरेंज बनाना सीखा था ना, ओ फॉर ऑरेंज, बस ऑरेंज बना के यहाँ से इसकी जो ऑरेंज की टेल निकाल देनी है। देखो कैसे यूँ ओ फॉर ऑरेंज, फिर इससे निकाल देना है, एक लाइन बाहर निकाल देनी है, ठीक है ना। क्यू फॉर क्वीन। अब हम देखते हैं R for rose. Rose pink colour का होता है ना, तो ये लीजिए पिंक कलर, ठीक है। आर फॉर रोज कैसे लिखा है देखते हैं। चलो पहले वन लाइन, फिर यूँ पी बना के फिर इसको नीचे लेके जाना, ठीक है, सिर्फ नीचे। वापस सिखाते हैं आर फॉर रोज, आया समझ में? चलो वापस सीखते हैं R for rose, R for rose, R for rose. मुझे उम्मीद है आप लोग सीख गए होंगे आर फॉर रोज़, ठीक है। अब हम बनाते हैं S for sparrow. S for sparrow देखते हैं एस फॉर स्पैरो कैसे, पहले यहाँ से लेके नीचे तक ले जाके फिर राउंड बना देना, एस फॉर स्पैरो। अब हम देखते हैं टी फॉर टाइगर। देखो पहले यूं फिर यूं, हमने आई फॉर आइसक्रीम ऐसे बनाई थी ना, तो नीचे वाली डंडी को हटा देना है, तो बस ये रह गया टी फॉर टाइगर। अब हम बनाते हैं U for umbrella. U for umbrella, ये हो गया यू फॉर अम्ब्रेला। बना के दिखाएं वापस से, पहले यूं लेके बाद में इसे टर्न कर देना है, फिर वापस ऊपर लेके जाना, बस ये रहा यू फॉर अम्ब्रेला। देखो यूं ले जाके फिर इसे ऐसे, आया समझ में, यूं ले जाके ऐसे, देखो कैसे यूं ले जाके ऐसे, आ गया होगा समझ में, है ना। तो चलिए अब हम देखते हैं वी फॉर वैन कैसे बनाते हैं। यू फॉर अम्ब्रेला ऐसे बनाते हैं, तो वी फॉर वैन ऐसे, ठीक है। ये देखो ये थोड़ा सा राउंड शेप में ना, तो ये कैसा होगा, ये थोड़ा सा ये नुकीला होगा, ठीक है ना। वापस से बना के देखते हैं हम। वी फॉर वैन, बहुत सिंपल है, स्कूल वैन है ना, ऐसे।
अब हम देखते हैं यू हो गया V W very good W for watch वापस देखें, देखो हमने एम फॉर मंकी बनाया था ना, याद आ रहा है मंकी बंदर। तो हमें क्या कर देना इसका उल्टा W for watch W for watch okay देखिए डब्ल्यू फॉर वॉच पहले वन लाइन फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर फिर ऊपर, आया समझ में? डब्ल्यू अब हम देखते हैं X for Xmas tree U और यू बहुत सिंपल है। पहले इस तरह से लाइन कीजिए, फिर इस तरह से X for Xmas tree अब हम बनाते हैं वाई फॉर याक तो पहले यूँ लाइन कर दो, फिर इसके ऊपर यूँ, ठीक है ना? नहीं है समझ में? यूँ, फिर यूँ, आया समझ में? देखो कैसे पहले यूँ लाइन, फिर यूँ। वापस देखते हैं, ऐसे लाइन कर दी छोटी सी, फिर यूँ लंबी सी लाइन कर दी। Y for yak Z for zebra, वो होता है जेड फॉर जेब्रा। कैसे? पहले वन लाइन, फिर टू लाइन, फिर थ्री लाइन, आया समझ में? देखो पहले वन लाइन कर दी, फिर टू लाइन कर दी, फिर यूँ खींच लेना, ठीक है। तो आपको बेबीज़ कैसा लगा? अगर आपको पढ़ के अच्छा लगा तो प्लीज़ बताइए। अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा ना तो मैं आपको एक एक लेटर का सिर्फ एक एक, जैसे सिर्फ ए लिखना सिखाऊंगी, फिर बी, ठीक है ना। अगर आपको एक साथ समझ में नहीं आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं अलग-अलग भी इस चैनल पे समझाऊंगी। वैसे मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इस चैनल पे गुड मैनर्स और आप लोगों के सभी सब्जेक्ट्स कवर करवाए जाएंगे। ओके, बाय बाय। सब्सक्राइब तो कर लिया होगा। बाय बाय बेबीज़, मिलते हैं अगले वीडियो में।